नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत यदि किसी के द्वारा राशन कार्ड बनाने हेतु आवेदन दिया गया हो और वह राशन कार्ड ससमय उपलब्ध न कराया जा रहा हो तो इसमें हम लोग rti किस प्रकार लगा सकते हैं। जो इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करेंगे तथा एक लाइक अवश्य कर दें। तो चलिए हम आपको दिखा रहे हैं, यह राशन कार्ड का आवेदन संख्या है, रिसीविंग है, जो पूरी तरह भरा हुआ है। इसे online कर दिया गया है और एक माह से ऊपर का समय हो गया है, इसलिए मैं इस पर rti लगाकर जानकारी चाहता हूँ। तो अगर आप लोगों के साथ भी इस तरह हो तो आप लोग भी अपने राशन कार्ड से संबंधित rti इस प्रकार लगाएंगे। यह अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा पारित किया जाता है, इसलिए मैंने अनुमंडल कार्यालय सदर भागलपुर से यह सूचना मांगने हेतु प्रपत्र को भरा है। तो नाम और पूरा पता आप लोग लिख देंगे, इसी तरह इसमें वर्णन कर देंगे। मैंने राशन कार्ड हेतु दिनांक इतना से आवेदन संख्या इतना से आवेदन किया था, प्रति संलग्न है। पहला, मेरे आवेदन पर की गई कार्रवाई की दैनिक प्रगति रिपोर्ट उपलब्ध कराया जाए। दूसरा, उन अधिकारी के नाम व पद बताएं जिन्हें मेरे आवेदन पर कार्रवाई करनी थी लेकिन ससमय नहीं की गई। तीसरा, अपना काम ससमय ठीक से नहीं करने पर उन अधिकारी के खिलाफ क्या कार्रवाई की जाएगी, कब तक की जाएगी, यह काम कब तक पूरा होगा। चौथा, मेरे आवेदन के बाद यदि किसी आवेदन या याचिका को नंबर आने से पहले कार्यान्वित किया गया हो तो उसका कारण बताएं। चूँकि मैं दिव्यांग हूँ, इस कारण मुझे शीघ्र राशन कार्ड उपलब्ध कराया जाए। इस प्रकार आप लोग फॉर्म भर के सूचना मांग सकते हैं। दस रुपये का पोस्टल ऑर्डर इस तरह रसीद संख्या से भर देंगे, अपना हस्ताक्षर, पूरा पता यहाँ लिखेंगे और अपना स्थान या प्रखंड का नाम लिख दे देंगे, अपना डेट दे देंगे। इस प्रकार हम लोग सूचना अनुमंडल कार्यालय से भी शीघ्र ही मांग सकते हैं। आप लोगों को भी कोई समस्या हो तो इस प्रकार आप लोग भी सूचना के अधिकार अधिनियम rti act 2005 का प्रयोग कर अवश्य सूचना प्राप्त करें। जय हिंद।